मुंबई, हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से है इसकी शुरुवात हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 टाज 26 ग्यारं मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेररिसम स्कॉर्ट के एक ही उताकी क्या फिल्म सूर्यव अंशी की रिलीज बनी आक्षे कुमार के लिए सिर दर्ग क्योंकि आउदव ठाक रेने फिल्मेकर रोहिट शेटी की सरहाना क्या था फैंस का रियेक्शन जब सुनी सूर्यव अंशी की रिलीज रेट टलने की खबर रोहिट शेटी की कॉप युनिवर्सिटी का हिस्सा बनने वाली तीसरी फिल्म सूर्यव अंशी का सभी को बेसबरी से इंतजार तो रहा है पर ये क्या लगता है इस इंतजार को थोड़ा लंबा खीचना पड़ेगा क्योंकि अप्रेल 30 को रिलीज होने वाली फिल्म सूर्यव अंशी के फिल्मेकर ने अपने विचार बदल से दिये हैं जी हाँ दर्शकों स्वागत हैं आपका हमारे चैनल बॉली ग्रेट स्टूडियोज पर मैं हूँ आपकी दोस्त फ्रैंका और मैं लेकर आई हूँ फिल्म सूर्यव अंशी से जुड़े एक बेहत खास कबर फिल्म सूर्यव अंशी की रिलीज थियेटर में 30 अप्रेल को सुनिश्चित हुई थी पर महाराश्रम में बढ़ रहे कोरोना वाइरस के केसिस को देखते हुए फिल्मेकर रोहित शेटी ने फिल्म की रिलीज रोगती है रोहित ने कहा फिल्म की वो माहौल देखते हुए अभी रिलीज करना सही नहीं समझते हलाकि ट्रेलर देखने के बाद फैन्स काफी एकसाइटेड थे बर महामारी के आगे तो कोई कुछ करना सका और तो फिल्म क्या चीज है इस बात की जानकारी फिल्म क्रिटिक वे ट्रेड अनलिस्ट कॉमल नहाटा ने ट्वीटर पर दी उन्होंने जनता को बताते हुए लिखा कोविड के मामलों को देखते हुए रोहित शेटी ने फिल्म सूरिय वंशी के रिलीज रोगती है सीएम उद्दव ने रोहित को किया अप्रीशियेट जी बिल्कुल सही सुना आपने दोस्तों रोहिशेटी ने वाकरी में महाराष्ट्र के सीएम मानियन ने उद्दव ठाकरे जी से सरहाना प्राप्त की वो इसलिए क्योंकि रोहित ने मामले को गहराई को समझते हुए फिल्म के रिलीज को टालने का निरने लिया हाल ही में बॉलिवुड इंडस्ट्री के कई नामी एक्ट्रिस जैसे गौविंदा, आलिया बट, भूमे पढ़ने कर कार्तिकार यान वे खुद अक्षे कुमार कोरोना से जंग लड़ते नजर आई थे ऐसे में हम समझ सकते हैं कि सभी तरह के प्रिकोशन्स के बावजूद जब सेलिबरिटीज भी कोरोना वायरस से बच नहीं पा रहे हैं तो आम आदमी का क्या होगा बस इसी कुछ सोच के साथ रोहित ने फिल्म को आगे एक नई डेट अनौन्स करने का फैसला किया चल ही हम सभी को फिल्म की नई डेट बताएंगे उल्दो एक्टर अक्षे कुमार के खुद के लिए फिल्म की डेट दोबारा पोस्ट पॉर्ण करने की खबर सुर्मित बर्द बन चुकी है सिर्फ इतना ही नहीं ट्वीटर पर आम आदमी के रियक्शन्स देख कर आप हसेंगे भी और दूसरे और उन्हें देख कर उतने ही उदास हो जाएंगे चंता मीम्स बना बना के पेश करती आ रही है कई लोगों का कहना है कि आप तो फिल्म को ओटीटी पर रिलीज कर देनी चाहिए कब तक फिल्म को डिब्बे में चुपा कर रखोगे दोस्तों फिल्म कब तक आएगी डिब्बे से बाहर ये तो रोही शेटी ही बता सकते हैं पर इस फिल्म में कितने धमाके होने वाले हैं इसकी जिम्मेदारी हम लेंगे क्योंकि अक्षे कुमार का पुलिस वाला अंदास कितना रोमान चक साबित होगा ये हम जानते हैं सूर्य वंशी की अगली डेट अब तक नहीं आई है मगर आते ही जानकारी देंगे हम मगर उसके लिए बने रहे हमारे साथ और इंतजार करिए हमारी अगली वीडियो का चल मिलेंगे एंटेटेन्मेंट की और खबरों के साथ स्क्रिप्ट रिटर्न भाई भूमे का तिरपाथ्या स्क्रिप्ट